मैं थोड़ी देड़ के लिए घर से बाहर क्या गया आपने मौक्य का फाइदा उठा के अपना असली रंग दिखा दिया मैंने बौन किया था आपको कि आपकी वज़े से नहीं मेरी मा को कोई तकलीव पहुचने चीए और नहीं उनकी आखों में आशो आने चीए अब आप एक पल भी इस घर में नहीं रहीं रंबीर ने अंश की मा आशा को निकाला घर से बाहर बात हो रही है कालस टीवी की मोस्ट पॉपलर शो सिर्फ तुमकी आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि यहाँ पर दोनों सौतनों के बीच यानि की अंश की मा और रंबीर की मा के बीच लड़ाई होती है जहाँ पर रन्बीर की मा ममता अंश की मा आशा से कहती है कि मेरी थोड़ी देर के लिए आख या लग गई तुम मेरे पती के साथ चीप श्रिक करने लगी और फिर यहाँ पर हाथ पकड़ लेती है ममता आशा का जहाँ पर आशा ममता का हाथ चुड़ा कर उसे धक्का दे देती है और कहती है कि इस तरह से बात करने का हग सिर्फ और सिर्फ विकरांत जी का है और यहां पर इस बात की खबर रंबीर को लग जाती है कि आशा अंटी ने उनकी मा के साथ बच सलूकी की है इसके बाद किया रंबीर का गुसा अंच की मा आशा पर फूटता है और रंबीर आशा से कहता है कि मैंने आपको पहले चेतामनी दी थी कि आपकी वज़े से मेरी माँ को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए और आपने मेरी बात नहीं मानी और आपकी वज़े से उन्हीं तकलीफ हुई है अब आप इस घर में एक पल भी नहीं रहेंगी निकल जाएए मेरे घर से बाहर उसके बाद अंच की मा काफ़ी शौक हो जाती है वालाने वाले एपिसोड में देखना काफ़ी जादा दिलचस्प होगा कि अब अंच की मा आशा क्या करेगी टीवी सीरियल से जूरी तमाम लेटेस्ट अबडेट के लिए चानल को सब्सक्राइब करना ना बूलिएगा